दोस्तो फाइनल सोलुशन यूटूब चैनल में आपका सौगत है दोस्तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा ऐसे पास इस्टेफ जिससे कि आप किसी भी अवरत को असानी से पढ़ा सकते हो दोस्तो ज्यादातर लड़कों की शिकायत यह रहती है कि वो किसी अवरत को दोस्तो इन गलत से आप बिल्गुल भी दूर रहे आज मैं आपको इस वीडियो में पास इस्टेफ बताऊंगा जिसे आप फॉलो करने से आप किसी भी अवरत को आसानी से पढ़ा सकते हो तो चलिए दोस्तों कौन से हो पास इस्टेफ मैं जल्दी से आपको बता देता हू नमर एक आप जिस भी अवरत को पसंद करते हो सबसे पहले आपको उनकी बारे में ये जानना है कि उनका पती उनसे प्यार करते है या नहीं अगर उनका पती उन्हें प्यार करते है उन्हें वक्ते देते है तो आप कितनी भी कोशिश कर लो ये सब बेकार हो जाएगा तो ऐ कि आते हैं कि आपको करना क्या है, सबसे पहले आप नोटिस करें, कि वह और जिसे आप पसंद करते हो या पटाना चाहते हो, वह घर से किसी काम से बाहर जाती है या नहीं, जब वो अपने घर से निकलती है, तब आप भी उनके साथ साथ चलिए, एक हफ्ते तक आप उनके साथ साथ चलिए, और आठवे दिन, आठवे दिन से उन्हें इग्नोर करना शुरू कर दीजिए, और नौवे दिन से वो आपको खुद बोलने लगेगी, कि आप कल क्यों नहीं आएं, दोस्तों, यहां से आपकी बात्चित शुरू हो जाएगी, जिससे आपकी बात बन सकती है, नुम्बर दो, आपको उस औरत के सामने किसी दूसरी लड़की या औरत की तारिफ करनी है, दोस्तों, अगर आप उस औरत के सामने उनके किसी दोस्त की नहीं होगा कि एक और दूसरे और चाफी ज्यादा जलती है और जिसका फाइदा और आसानी से उठा लेती है नूमबर तीन आप अपने मोबाइल पर हमेशा रोमेंटिक रिंग टॉन लगा कर रखें दोस्तों रोमेंटिक रिंग टॉन सुनकर और आवरते काफी ज्यादा इं नूमबर चार दोस्तों अवरतों को रिस्पेक्ट करने वाले बंदें बहुत पसंद आते हैं दोस्तों जब भी आप उस अवरत से बात करते हो तो अन्हें आप कईकर ही बात करें, जिससे उनके लगे कि आप उनकी इजजत कर रहे हों अपने लातों में मिठास और थोड़ लाए गाली गलोस से बिल्कुल भी दूर रहे नमबर पाच दोस्तो जब भी आप उस अवरत से मिले उन्हें एक चौकलेट या किसी उनके किसी मन पसंद की छोटी मोटी चीजे गिफ्ट जरूर करे क्योंकि अवरतों के शौक को पूरा करने से उनको पटाने में काफी आसानी होती हैं दोस्तो अगर आप इन पाच इस्टेप को फॉलो करते हो तो आप आसानी से किसी भी आवरत को पटा सकते हो